आज हम लोग आपकी कक्षा बारह की अनिवार्य संस्कृत में पाठ है संस्कृत भाषायाः महत्वम, जिसका कि हिंदी अनुवाद है संस्कृत भाषा का महत्व। आज हम लोग इसके, इस गद्यांश का हिंदी में अनुवाद करना सीखेंगे। तो देखिए, एक बार में हम लोग एक एक वाक्य लेंगे और इसमें जितने भी संस्कृत के शब्द आए हुए हैं, इन सभी शब्दों का हिंदी अर्थ जानते हुए हम लोग इसका हिंदी में अनुवाद करना सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग इसका हिंदी में अनुवाद करना सीखते हैं। तो देखिए, संस्कृत साहित्यस्य, देखिए संस्कृत साहित्यस्य का मतलब है संस्कृत साहित्य के, संस्कृत साहित्य के आदि कवि ही, आदि कवि माने आदि कवि, आदि कवि। देखिए आदि कवि का मतलब होता है प्रथम कवि, पहला कवि। तो जो वा, वाल्मीकि हैं, ये जो वाल्मीकि हैं, इनको संस्कृत का पहला कवि माना जाता है। ठीक है, तो आदि कवि मतलब आदि कवि और वाल्मीकि मतलब वाल्मीकि। इन्होंने रामायण की रचना की थी, आपको पता है, रामायण ग्रंथ लिखा था, तो वही वाल्मीकि हैं। ठीक है, महर्षि व्यासः, देखिए महर्षि व्यासः मतलब महर्षि व्यास, इनका पूरा नाम है महर्षि वेद व्यास, तो हम व्यास ही कह लेंगे, महर्षि व्यास ही कह लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। इन्होंने महाभारत की रचना की थी। ठीक है, आगे देखिए कवि कुल गुरु, देखिए कवि कुल गुरु मतलब कवि कुल गुरु, अन्य, अन्य मतलब अन्य, अन्य मतलब अन्य, च माने और, च माने और, भास, देखिए ये भी कवि का ही नाम है। जैसे ऊपर आप वाल्मीकि वेद व्यास पढ़ रहे हैं कवियों के नाम, तो भास भी एक कवि हैं और इनको हम लोग कहते हैं कवि भास, तो हम लोग भास को कहेंगे कवि भास। ठीक है, भारवि, ये भी कवि का नाम है, ऐसे ही रहेगा भारवि। भवभूत्यादयो, देखिए इसमें दो शब्द है, पहला है भवभूति जो कि एक कवि का नाम है, भवभूत्या मतलब भवभूति, ठीक है, कवि हैं, और दूसरा है आदयो, आदयो मतलब आदि, आदि, तो हो जाएगा भवभूति आदि। महाकवयः, देखिए महाकवयः का मतलब है महाकवि, महाकवि। स्वीकीयैः, देखिए स्वीकीयैः का मतलब है अपने, स्वीकीयैः का मतलब अपने। ग्रंथ रत्नैः, देखिए ग्रंथ रत्नैः का मतलब है ग्रंथ रत्नों द्वारा, ग्रंथ रत्नों द्वारा। अद्यपि, अद्यपि मतलब आज भी, अद्यप माने आज भी, दो शब्द है अद्य और अपि, आज भी।
पाठका नाम, देखिए पाठका नाम मतलब पाठकों के, पाठकों के। देखिए पाठक का मतलब होता है कि जो इन कवियों के, इन साहित्यकारों के जो किताबों को पढ़ते हैं पाठक, उनको कहा जाता है। आप ये पाठक जाति वाला पाठक मत समझिएगा, ठीक है, पढ़ने वाले को पाठक कहा जाता है। तो पाठकों के, हृदय मतलब हृदय में, हृदय मतलब हृदय में, विराजन्ते, विराजन्ते मतलब विराजमान हैं, विराजमान हैं, जिसको आप कहते हैं कि दिल में बसते हैं, दिल में निवास करते हैं, तो विराजमान हैं। देखिए पूर्ण विराम आ गया है। तो चलिए इतने का हिंदी अनुवाद सीखते हैं। तो सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे हिंदी में अनुवाद और डैश डाल करके लिखेंगे संस्कृत साहित्य के, संस्कृत साहित्यस्य, संस्कृत साहित्य के आदि कवि, आदि कवि ही आदि कवि, संस्कृत साहित्य के आदि कवि वाल्मीकि, वाल्मीकि ही वाल्मीकि, आदि कवि वाल्मीकि। और जैसे जैसे कामा है लगाते जाएंगे, ठीक है, वाल्मीकि कामा लगाएंगे और लिखेंगे महर्षि व्यास, फिर कामा लगाएंगे कवि कुलगुरु कालिदास, कवि कुलगुरु कालिदास, तो हम लोग कहेंगे कवि, कवि कुलगुरु कालिदास, ठीक है। और अब इसको लीजिए और अन्य, अन्य च उल्टाइए, और अन्य कवि भास, भास कवि भास कामा भारवि भवभूति, भवभूत्यो भवभूति आदि, आदियो आदि, भवभूत आदि महाकवि, महाकवयः महाकवि, भवभूति आदि महाकवि अपने स्वीकीय अपने ग्रंथ रत्नों द्वारा, ग्रंथ रत्नैः ग्रंथ रत्नों द्वारा आज भी, अद्यपि आज भी पाठकों के, पाठ का नाम पाठकों के हृदय में, हृदय हृदय में विराजमान है, विराजन्ते विराजमान है। पूर्ण विराम लगा देंगे और इतने का अनुवाद हो जाएगा। चलिए इतने का अनुवाद एक बार फिर से सीखते हैं। अब की बार मैं बिना रुके हुए थोड़ा जल्दी से बोलूँगा, आप ध्यान से सुनिएगा। तो देखिए हो जाएगा संस्कृत साहित्य के आदि कवि वाल्मीकि कामा महर्षि व्यास कामा कवि कुलगुरु कालिदास और अन्य कवि भास कामा भारवि कामा भवभूति आदि महाकवि अपने ग्रंथ रत्नों के द्वारा आज भी पाठकों के हृदय में विराजमान हैं और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखते हैं।
इयम, इयम माने यह, इयम माने यह, भाषा सरल है ऐसे ही रहेगा। अस्माभिः, अस्माभिः माने हमारे लिए, अस्माभिः माने हमारे लिए। मातृसमम, मातृसमम माने माता के समान, मातृसमम माने माता के समान। सम्माननीया, सम्माननीया मतलब सम्माननीय, सम्माननीय। वंदनीया, वंदनीया मतलब वंदनीय, वंदनीय। च, च माने और, च माने और। यतो, यतो माने क्योंकि, यतो माने क्योंकि। भारत मातुः, भारत मातुः मतलब भारत माता की, भारत मातुः माने भारत माता की। स्वातंत्र्यम, स्वातंत्र्यम मतलब स्वतंत्रता, स्वतंत्रता। गौरवम, गौरवम माने गौरव, गौरवम माने गौरव। अखंडत्वम, अखंडत्वम माने अखंडता, अखंडता। सांस्कृतिकम एकत्वम च, देखिए इसमें तीन शब्द हैं। पहला है सांस्कृतिकम, सांस्कृतिकम माने सांस्कृतिक, सांस्कृतिक। दूसरा शब्द है एकत्वम, एकत्वम मतलब एकता, तो हो जाएगा सांस्कृतिक एकता। और तीसरा शब्द है च, च माने और, च माने और। संस्कृते नैव, देखिए संस्कृते नैव का मतलब है संस्कृत के द्वारा ही, संस्कृते नैव संस्कृत के द्वारा ही। सुरक्षितुम मतलब सुरक्षित, सुरक्षितुम माने सुरक्षित। शक्यन्ते मतलब हो सकती है, शक्यन्ते माने हो सकती है। तो देखिए यहाँ पूर्ण विराम आ गया है। तो चलिए इतने का अनुवाद सीखते हैं। तो देखिए हो जाएगा यह, इयम यह भाषा, यह भाषा हमारे लिए, अस्माभिः हमारे लिए, यह भाषा हमारे लिए माता के समान, मातृसमम माता के समान, यह भाषा हमारे लिए माता के समान सम्माननीय, सम्माननीय सम्माननीय, माता के समान सम्माननीय। और च को पहले लीजिए, और वंदनीय, वंदनीय वंदनीय, सम्माननीय और वंदनीय है, है जोड़ दीजिए है, और कामा लगाएंगे, कामा लगाएंगे और आगे लिखेंगे क्योंकि, या तो क्योंकि भारत माता की, भारत मातुम भारत माता की, क्योंकि भारत माता की स्वतंत्रता, स्वातंत्र्यम स्वतंत्रता, क्योंकि भारत माता की स्वतंत्रता, कामा है तो कामा लगा देंगे, ठीक है, जहाँ कामा रहेगा लगा देंगे। भारत माता की स्वतंत्रता, गौरव, गौरवम गौरव, अखंडता, अखंडत्वम अखंडता, और अब इसको पहले लीजिए च, और अखंडता और सांस्कृतिक एकता, सांस्कृतम एकत्वम सांस्कृतिक एकता और सांस्कृतिक एकता संस्कृत के द्वारा ही, संस्कृते नैव संस्कृत के द्वारा ही सुरक्षित हो सकती है। सुरक्षितुम सुरक्षित, शक्यन्ते हो सकती है, सुरक्षित हो सकती है और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए इतने की इतने का हिंदी अनुवाद एक बार फिर से देखते हैं। अब की बार मैं थोड़ा जल्दी से बोलूँगा, आप ध्यान से सुनिएगा। तो देखिए हो जाएगा, यह भाषा हमारे लिए माता के समान सम्माननीय और वंदनीय है। कामा लगाएंगे, लिखेंगे क्योंकि भारत माता की स्वतंत्रता, गौरव, अखंडता और सांस्कृतिक एकता संस्कृत के द्वारा ही सुरक्षित हो सकती है और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखते हैं। इयम पहले भी आ चुका है, इयम माने यह, इयम माने यह। संस्कृत भाषा हिंदी ही है तो ऐसे ही रहेगा। संस्कृत भाषा सर्वासु मतलब सभी, सर्वासु माने सभी, भाषासु मान मतलब भाषाओं में, भाषासु माने भाषाओं में, प्राचीनतमा, प्राचीनतमा मतलब प्राचीन यानी पुरानी, ठीक है। श्रेष्ठा मतलब श्रेष्ठ, श्रेष्ठ। चास्ति, देखिए इसमें दो शब्द है, पहला च, च माने और, च माने और, और दूसरा है अस्ति, अस्ति माने है, अस्ति माने है। तो देखिए पूर्ण विराम आ गया है। तो चलिए इतने का अनुवाद सीख लेते हैं। तो देखिए हो जाएगा यह, इयम यह संस्कृत भाषा, यह संस्कृत भाषा सभी, सर्वासु सभी, यह संस्कृत भाषा सभी भाषाओं में, भाषासु भाषाओं में, सभी भाषाओं में प्राचीन, प्राचीनतमा प्राचीन, और च को पहले लीजिए, और प्राचीन और श्रेष्ठ, श्रेष्ठा श्रेष्ठ है। अब अस्ति को लीजिए, है, श्रेष्ठ है, प्राचीन और श्रेष्ठ है, और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए इतने का अनुवाद एक बार फिर से सीखते हैं। तो देखिए हो जाएगा यह संस्कृत भाषा सभी भाषाओं में प्राचीन और श्रेष्ठ है, और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखते हैं। ततः, ततः माने अतः, ततः माने अतः। सुष्ठुक्तम, देखिए सुष्ठुक्तम का मतलब ठीक ही कहा गया है, सुष्ठुक्तम माने ठीक ही कहा गया है। भाषासु, भाषासु मतलब भाषाओं में, भाषासु मतलब भाषाओं में, ऊपर भी आ चुका है भाषाओं में। मुख्या मतलब मुख्य, मुख्या मतलब मुख्य। मधुरा माने मधुर, मधुरा माने मधुर। दिव्या मतलब दिव्य या अलौकिक, आप अलौकिक भी कह सकते हैं।
गीर्वाण भारती, गीर्वाण भारती मतलब देववाणी यानी संस्कृत, देववाणी संस्कृत। इति माने ऐसा, इति माने ऐसा। तो चलिए अब इसका अनुवाद सीखते हैं। तो देखिए हो जाएगा अतः, ततः, अतः ठीक ही कहा गया है कि, सुष्ठ उक्तम ठीक ही कहा गया है कि देववाणी संस्कृति, गीर्वाण भारती देववाणी संस्कृति भाषाओं में, भाषासु भाषाओं में, या आप कह सकते हैं सभी भाषाओं में मुख्य, मधुर और अलौकिक है। ठीक है, पूर्ण विराम लगा देंगे और अनुवाद पूरा हो जाएगा। चलिए एक बार फिर से देख लीजिए। तो देखिए हो जाएगा अतः ठीक ही कहा गया है कि, अब यहाँ आ जाइए, देववाणी संस्कृति सभी भाषाओं में मुख्य, मधुर और अलौकिक है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका अनुवाद पूरा हो जाएगा। चलिए अब इसको हम लोग कॉपी पर कैसे लिखेंगे थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले आप प्रश्नोत्तर नंबर डालेंगे, संकेत डालेंगे और दो में से जो एक गद्यांश हल करेंगे उसके शुरू का और अंत का लिख लेंगे। ठीक है, उसके बाद आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के। अब यहाँ ध्यान दीजिए, यदि आप विज्ञान वर्ग के विद्यार्थी हैं तब आप लिखिएगा सामान्य हिंदी के। ठीक है, सामान्य हिंदी के और आर्ट के हैं तो हिंदी के, सामान्य हिंदी या हिंदी के संस्कृत दिग्दर्शिका खंड में संकलित संस्कृत भाषायाः महत्वम नामक पाठ या शीर्षक, दो में से कोई एक बोलना है, नामक शीर्षक से उद्धृत है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा। ठीक है, आपको संदर्भ भी निश्चित रूप से लिखना है, अनिवार्य है। अब इसके बाद अनुवाद कैसे लिखेंगे, देखिए जैसे मैंने बताया है वैसे ही मैंने लिखा है। तो चलिए पढ़ लेते हैं। आप हेडिंग डालेंगे हिंदी में अनुवाद और डैश डाल करके लिखेंगे संस्कृत साहित्य के आदि कवि वाल्मीकि कामा महर्षि व्यास कामा कवि कुलगुरु कालिदास तथा, या और भी कह सकते हैं, और अन्य कवि भास, भारवि, भवभूति आदि महाकवि अपने ग्रंथ रत्नों के द्वारा आज भी पाठकों के हृदय में विराजमान हैं। पूर्ण विराम लगाएंगे और आगे लिखेंगे विराजमान हैं। यह भाषा हमारे लिए माता के समान सम्माननीय तथा वंदनीय है, क्योंकि भारत माता की स्वतंत्रता, गौरव, अखंडता तथा, या और भी कह सकते हैं, और सांस्कृतिक एकता संस्कृत के द्वारा ही सुरक्षित हो सकती है। यह संस्कृत भाषा समस्त भाषाओं में यह संस्कृत भाषा समस्त भाषाओं में सबसे प्राचीन एवं श्रेष्ठ है। अतः ठीक ही कहा गया है, देववाणी संस्कृत सभी भाषाओं में मुख्य, मधुर एवं अलौकिक है। पूर्ण विराम लगा देंगे और इसका अनुवाद पूरा हो जाएगा।